jai mata di. स्वागत है आपका एक और नए संडे कमेंट Q&A video में। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel as well as Facebook page train rider. आज संडे है और आप सब ये जानते ही हैं कि हम हर संडे एक संडे कमेंट Q&A video लाते हैं, जिसमें आप सब जो भी प्रश्न करते हैं कमेंट के ज़रिए नेक्स्ट संडे हम आपके उस प्रश्नों के उत्तर देते हैं। तो अगर आपके मन में भी माता रानी की यात्रा से संबंधित कोई प्रश्न है जो आप हमसे पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप चाहें तो कमेंट के ज़रिए अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। नेक्स्ट संडे हम आपके प्रश्नों के उत्तर देने की पूरी कोशिश करेंगे। इस संडे कमेंट Q&A video की शुरुआत करने से पहले आप सबसे हाथ जोड़कर अनुरोध है कि आप सब इस संडे कमेंट Q&A video को पूरा देखिए, क्योंकि बहुत ऐसे प्रश्न होते हैं जो रिपीट होते हैं। हो सकता है आपके मन में भी वो प्रश्न हो और अगर आप इसे पूरा देख लेंगे तो आपको जवाब यहीं पर मिल जाएगा, आपको दोबारा से कोई प्रश्न नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं और लेते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न हमसे विकास जी ने पूछा है, आप कभी ताराकोट मार्ग से यात्रा क्यों नहीं करते? विकास जी देखिए, ताराकोट मार्ग से यात्रा करने का मतलब कि आपके दो यात्रा में आने वाले पड़ाव छूट जाएंगे। पहला बाणगंगा है, दूसरा चरण पादुका है। और हमारी ये सोच है कि हम जब भी माता रानी के दर्शन के लिए जाएं तो हर एक पड़ाव के दर्शन करते हुए माता रानी के भवन की ओर प्रस्थान करें। इसीलिए हमने आज तक कभी भी ताराकोट मार्ग से यात्रा नहीं की है। लेकिन ऐसी बात नहीं है कि हम उससे यात्रा कभी जो है रिटर्न नहीं आए हैं। हमने कई बार अपनी यात्रा करने के बाद जब हम अर्धकुंवारी से कटरा की ओर प्रस्थान किए हैं तो ताराकोट मार्ग का सिलेक्शन किए हैं और हमने उसके ऊपर वीडियो भी बनाया है। अगर आपने नहीं देखा है तो देखिएगा, आपको वहाँ पर बहुत अच्छा फील होगा। आगे बढ़ते हैं। हमसे प्रश्न किया है कुंभ अरस्तु जी ने, jai mata di. भाई एक बात पूछनी थी, मनोकामना भवन की रूम्स कैसे बुक होंगी? ऑनलाइन चेक करता हूं तो not available दिखता है, निहारिका पर जाता हूं ऑफलाइन काउंटर पर तो वहां बोलते हैं कि सारी बुकिंग फुल है। अब ये बताओ कि कहां से रूम की बुकिंग करें या फिर कोई और होटल है भवन पर जहां डॉर्मेट्री मिल जाए, संपूर्ण जानकारी दो। सबसे पहले तो सर मैं आपको बता दूं कि देखिए, इसकी जो बुकिंग होती है वो सिर्फ और सिर्फ श्राइन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट और ऐप से होती है, कोई और होटल्स वगैरह से कोई बुकिंग नहीं होती, क्योंकि ऊपर जो भी डॉर्मेट्री रूम्स बेड है वो सब श्राइन बोर्ड का है। तो बुकिंग के लिए आपको www.maavaishnodevi.org पर जाना है या फिर मोबाइल एप्लीकेशन का प्रयोग कर सकते हैं। अब बुकिंग देखिए, ऐसा नहीं कि नहीं मिलता, अगर आप 60 दिन पहले बुकिंग करते हैं तो आपको डेफिनेटली मिलेगा, क्योंकि मैंने खुद बुकिंग किया है और मुझे मिला है। ऐसी बात नहीं कि मुझे नहीं मिला है, मैंने किया है और मुझे भी डॉर्मेट्री मिला है। उसके लिए ये करना है कि जब आप बुकिंग कर रहे हैं इस बात का ध्यान रखिए, आपका वाईफाई सुविधा हो और आप थोड़ा वेट करिए। जब आप थोड़ा वेट करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली वहाँ पर बुक now का ऑप्शन आ जाएगा। आप 15 से 20 मिनट, आधे घंटे तक वेट करिए वेबसाइट पर, जब not available हो जाता है उसके बाद भी ऑप्शन आता है, तो आप वेट करेंगे आपको बुकिंग्स ज़रूर मिल जाएगा। और ऑफलाइन के लिए देखिए बुकिंग मिलता है, लेकिन उसके लिए करंट डेट की बुकिंग मिलती है, तो आपको सेम डे में सुबह 6 बजे निहारिका कॉम्प्लेक्स पहुंचना है, 4 बजे से ही लाइन लग जाता है और उसके बाद वो उसी दिन की बुकिंग देते हैं। अगर आप बाद में जाते हैं, अगर अवेलेबल होता है तो मिलता है, नहीं तो नहीं मिलता है। और मैंने वीडियो बनाया है एक डिटेल इसके ऊपर, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा चैनल पर विजिट करके उस वीडियो को ज़रूर से चेकआउट करिएगा। मुझे उम्मीद है कि मैंने आपके इस प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश की है और अच्छे से आपको समझाया है। आगे बढ़ते हैं। हमसे प्रश्न किया है R2 मंडल करके, इन्होंने प्रश्न में अपना नाम मेंशन नहीं किया। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जब भी अपना प्रश्न कर रहे हैं अपना नाम ज़रूर से मेंशन करें। जय माता दी भैया, Mata Rani bless you, thank you so much. जय माता दी भैया जी, पुरानी गुफा कब तक खुली रहेगी, लास्ट डेट बताइए। और जो न्यू ताराकोट मार्ग ट्रैक है जो मोदी जी ने बनवाया है, क्या उस ट्रैक से भक्तों का जाना आना शुरू हो गया है? देखिए वो ट्रैक चालू है, ऐसा नहीं है, बस भक्तों की संख्या कभी कम होती है, नहीं तो वो ट्रैक तो चालू कर दिया गया। और भक्त ऐसा नहीं है कि नहीं आते जाते हैं, आते जाते भी हैं, बहुत सारे भक्तों को मैंने देखा है। अब आप प्रश्न कर रहे हैं कि पुरानी गुफा कब तक खुली रहेगी। देखिए ऐसा तो कहीं पर कोई ऑफिशियल डेट मेंशन नहीं है और मुझे भी इसके बारे में कोई अच्छे से नॉलेज नहीं है, लेकिन जितना नॉलेज है उतना ये है कि होली के लास्ट डे होते हैं, मतलब होली पर गुफा बंद हो जाती है। अब आगे कोई नई जानकारी आएगी तो हम आप सबसे वीडियो के माध्यम से जानकारी को साझा करेंगे, बस आप इंतज़ार करिए, वेट करिए। राजेश जी प्रश्न कर रहे हैं, जय माता दी, मेरा नाम राजेश है, जय माता दी सर, मैं नौ देवी vaishno devi मंदिर ट्रस्ट में रूम बुक किया हूँ, धर्मशाला कैसी होती है, मेरा फैमिली आ रहा है 12/3/2023 को, कोई दिक्कत तो नहीं होगा? दूसरा प्रश्न भी ये कर रहे हैं, जय माता दी सर, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया हूँ 13/3/2023 को, क्या 12/3/2023 को यात्रा शुरू कर सकता हूँ? मुझे RFID card 12/3/2023 को मिल जाएगा? देखिए सर, मैं आपको बता दूँ, पहले तो जो आपने प्रश्न किया है कि जो जिस बुकिंग को आपने प्रेफर किया है उसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं, क्योंकि मैं ऐसे कोई ट्रस्ट में आज तक कभी रुका नहीं हूँ। मैं जब भी रुकता हूँ श्राइन बोर्ड के डॉर्मेट्री में रुकता हूँ, जो कि त्रिकुटा भवन है, आशीर्वाद है, और उसके बाद आपका निहारिका में शक्ति भवन है। अब आप दूसरा जो प्रश्न कर रहे हैं तो ऐसा नहीं होगा, जिस डेट में आपने रजिस्ट्रेशन कराया है उसी डेट में आपको RFID card मिलेगा, या फिर अगर आपको एक दिन पहले यात्रा शुरू करना है तो आप काउंटर पर पहुंचिए, सेम डेट में रजिस्ट्रेशन करा के RFID card लीजिए, आप यात्रा अपना कर पाएंगे, आपको दिक्कत नहीं होगा।
आगे बढ़ते हैं। राजीव जी प्रश्न कर रहे हैं, मैं प्रयागराज से हूँ, कृपया माता रानी के धाम जा रहा हूँ, स्नान करने के बारे में स्थान बताइए, लॉकर में सामान कहाँ पर रख सकते हैं। देखिए सर, स्थान जो है स्नान करने के लिए भवन पर वो बाथिंग घाट बनाया गया है जहाँ पर आप स्नान कर सकते हैं। इसके साथ साथ ऊपर अगर आपकी बुकिंग है डॉर्मेट्री की तो वहाँ पर भी सुविधा मिल जाता है। साथ ही साथ निःशुल्क धर्मशाला है, वहाँ पर भी आपको स्नान करने की सुविधा मिल जाती है। और श्राइन बोर्ड द्वारा आपको लॉकर की सुविधा निःशुल्क मिलती है, जिसमें आप अपना सामान आसानी से रख सकते हैं और आपके पास चाबी होगा। जब आप दर्शन करके वापस आएंगे, चाबी लीजिए, ताला खोलिए, सामान निकालिए और फिर आगे बढ़ जाइए, तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं। टेक्निकल जी प्रश्न कर रहे हैं, आयुष भैया बहुत अच्छा काम कर रहे हो, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। 10 मार्च को आ रहा हूँ, गर्म कपड़ा लाना ज़रूरी है क्या? वैक्सीन कटरा स्टेशन पर दिखाना ज़रूरी है? नहीं सर, देखिए गर्म कपड़ा तो आप रख लीजिएगा अपने साथ, क्योंकि ठंड तो आपको पता ही भवन पर लगेगा ही। वैक्सीन की बात कर रहे हैं तो अभी कोई भी वैक्सीन की कोई सर्टिफिकेट चेक नहीं हो रही है, तो आप बिल्कुल भी निश्चिंत होकर आइए, आपको ये लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर है तो रख लीजिए अपने साथ और बेटर है। आगे बढ़ते हैं। ऑलराउंडर गेमर, जय माता दी भैया, जय माता दी। मैं 19 अप्रैल को जा रहा हूँ माता रानी के दरबार। अटका आरती कहाँ होती है? आज अर्धकुंवारी में होती है या भवन पर होती है, मुझे ये बताइए, मुंबई से हूँ। अटका आरती माता रानी के भवन में होती है, जो माता रानी का पवित्र पावन गुफा है, जिसे प्राचीन गुफा कहते हैं, जो पूरी सोने की परत से बना हुआ है। उसके सामने आपको बैठाया जाता है और वहाँ पर अटका आरती होती है, जिसकी बुकिंग आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, वहाँ जाके भी ले सकते हैं, आपके ऊपर है आप कब लेना चाहते हैं। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। लोकेश जी कह रहे हैं जय माता दी आयुष भैया, जय माता दी सर। vaishno devi यात्रा में एक दिन की कैपेसिटी 30,000 होती है, तो क्या और हमारी यात्रा चैत नवरात्रों में है तो उस समय भक्त की संभावना कितनी होगी? देखिए ऐसी कोई बात नहीं है, कैपेसिटी उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है, सभी भक्त दर्शन करते हैं और नवरात्रों में भी भक्तों को दर्शन करने की अनुमति मिलती है, कैपेसिटी बढ़ जाती है। बिल्कुल निश्चिंत होकर जाइए, माता रानी की कृपा से आपकी यात्रा बहुत अच्छी होगी, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। आगे बढ़ते हैं। रजनीश जी प्रश्न कर रहे हैं, 7 मार्च को vaishno devi के दर्शन के लिए आना है। मेरा क्वेश्चन ये है कि अर्धकुंवारी में जब गुफा का टोकन 100 मिलता है तो टोकन 100 से 100 ज़्यादा हो जाता है, तो क्या मुझे दर्शन करने दिया जाएगा? बिल्कुल दिया जाएगा। वहाँ पर ये नियम है कि अगर आपका नंबर चला भी जाता है तो भी आपको दर्शन करने की अनुमति मिल जाएगी। तो आप जाइए, टोकन कटाइए, आगे बढ़ जाइए, माता रानी के दर्शन करिए, भैरव बाबा के दर्शन करिए, रिटर्न आके अर्धकुंवारी में दर्शन कर लीजिए। ठीक है, इस प्रक्रिया से करेंगे तो आपको दर्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। रवि कुमार जी कह रहे हैं जय माता दी, दिसंबर में हमारा प्लान है, पुरानी गुफा से दर्शन मिलेंगे। बिल्कुल दिसंबर में सर माता रानी की कृपा होती है। लेकिन दिसंबर में तो खैर पुरानी गुफा नहीं खुलते हैं, 15 जनवरी को पुरानी गुफा खुलता है, तो दिसंबर में तो आपको दर्शन नहीं हो पाएंगे। दीपिका जी प्रश्न कर रही हैं, जय माता दी आयुष जी, जय माता दी। आपसे कुछ पूछना था, जैसे कि जून में जा रहे हैं माता रानी के दरबार, लोग शाम को चढ़ाई करेंगे, हमें रूम चाहिए भवन पर रात के लिए, रात 12 बजे तक पहुंचते हैं दरबार, तो हमें रूम कैसे बुक करें जिससे कि मान लो कि 10 की मॉर्निंग में पहुंच रहे जाते हैं और हम 6 या 7 को चढ़ाई करते हैं, तो हमें 11-12 बजे तक दरबार पहुंचना है, तो रूम किस डेट की बुक करनी चाहिए? हमारे साथ बच्चे भी होंगे और बड़े बुजुर्ग भी होंगे, हेल्प कीजिए। देखिए दीपिका मैम, होता क्या है, जो बुकिंग की प्रक्रिया होती है वो सुबह 10 बजे से लेके नेक्स्ट डे सुबह 10 बजे तक चलता है स्लॉट, इस तरह का स्लॉट होता है। लेकिन जैसे आपने बताया कि 11-12 का सिस्टम, इसी को हम लेके चलते हैं और आपको समझाते हैं। देखिए, अगर आपने 11 की बुकिंग की है, ठीक है, तो सुबह 10 बजे के बाद और रात को 12 बजे से पहले आपको चेकिंग करना पड़ेगा, क्योंकि 12 बजे के बाद 12 डेट हो जाएगा, फिर वो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो अगर आप ये सोच रही हैं कि आपको 11 को यात्रा करना है, तो आप थोड़ा जल्दी निकल जाइए, शाम में 3 बजे निकलिए और ऐसा सोचिए कि आपको 11 बजे, मतलब 11 तारीख में 12 बजे से पहले रूम में चेकिंग कर लेना है। यानी अगर आप 3 बजे दोपहर में निकलती हैं तो 10 बजे 11 बजे तक पहुंच के चेकिंग कर लीजिए। नेक्स्ट सुबह आप जो है 10 बजे तक चेकआउट कर सकती हैं। रूल यही है कि सुबह 10 बजे से लेकर नेक्स्ट डे सुबह 10 बजे तक, लेकिन चेकिंग पीरियड जो है वो 12 बजे से पहले का होना चाहिए, क्योंकि 12 बजे के बाद दूसरा डे लग जाता है और वो दूसरों को रूम अलॉट कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं। राजेश जी कह रहे हैं मॉर्निंग 8 बजे बैटरी कार सर्विस बुकिंग है हमारी और RFID card 5 बजे मिलना ही स्टार्ट होता है, इतने टाइम में हम अर्धकुंवारी पहुंच जाएंगे। बिल्कुल पहुंच जाएंगे सर, 5 बजे अगर आप चलते हैं, 6 7 8, 3 घंटा बहुत है आपके लिए सर, आराम से पहुंच जाएंगे। फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है आप ये कर सकते हैं, एक दिन पहले RFID card ले लीजिए और फिर नेक्स्ट डे में यात्रा करिए, कोई दिक्कत नहीं है। या फिर आपको ऐसा लगता है कि नहीं उसी दिन RFID card लेना है, सुबह 4 बजे आ जाइए, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पहले से करा लीजिए, सुबह 3 बजे 4 बजे आ जाइए मेन बाणगंगा चेक पोस्ट पर, वहाँ RFID card 24 घंटे मिलता है जिनका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होता है, वहाँ स्लिप दिखाइए, RFID card लीजिए और यात्रा की शुरुआत करिए। आगे बढ़ते हैं। यूज़र ZA2 कह रहे हैं latest food price of shrine board. देखिए फूड का प्राइस वही है, कुछ बदलाव नहीं है। 80 रुपये का थाली मिलता है और आपका 45 रुपये का दाल चावल, राजमा चावल, कढ़ी चावल, इसी तरह का कॉस्टिंग है, कोई फ़र्क नहीं हुआ है पहले से। आगे बढ़ जाते हैं। राम नारायण जी बोल रहे हैं आयुष भैया जय माता दी, मेरा नाम राम नारायण दास है, मैं झारखंड राज्य के गुमला जिला से हूँ। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपकी वीडियो देखकर माता रानी के पवित्र प्राचीन गुफा से दर्शन की इच्छा हुई और माता रानी की यात्रा बहुत सुंदर रही, जानकारी अच्छे से मिला। 1 फरवरी को मुझे बहुत ही अच्छे से दर्शन हुआ, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। प्राचीन गुफा से भी दर्शन हुए, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, आपने अपना प्यारा सा फीडबैक हम तक साझा किया। आगे बढ़ते हैं। भावना जी कह रही हैं जय माता दी भैया, जय माता दी। 31 दिसंबर की शाम को कटरा पहुंच रहे हैं। अगर हम सेम डे को 10 बजे यात्रा शुरू करें तो सुबह हमें दर्शन अच्छे हो पाएंगे। साथ ही क्या हमें रोपवे से भैरव घाटी दर्शन करने के लिए मिल जाएगा? सुना है कि माता रानी के दर्शन सुबह शाम आरती के टाइम बंद रहते हैं, क्या रोज़ ही अटका आरती का टाइम फिक्स है? बिल्कुल, सुबह 6:20 से आरती शुरू होता है, वही प्रक्रिया शाम में भी होता है 6:20 से। उस दौरान दर्शन नहीं होते हैं। अगर आप अच्छे से दर्शन करना चाहती हैं तो मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि सुबह 11 बजे के बाद दर्शन के लिए जाइए और रात में हो सके तो आप जाइए दर्शन के लिए, उस समय आपको दर्शन अच्छे होंगे। रोपवे की टाइमिंग होती है सुबह में, जब उजाला हो जाता है रोपवे चलना शुरू हो जाता है, जैसे ही अंधेरा होता है रोपवे बंद हो जाता है। तो आप इस प्रक्रिया से जो है दर्शन करेंगी, रोपवे का लाभ ले पाएंगी, कोई किसी प्रकार से दिक्कत नहीं होगा। सुनील जी बोल रहे हैं हम 30 पुरुष हैं, 30 पुरुष हैं और महिला हैं, 18 को आ रहे हैं। शक्ति भवन में हम कितने दिन पहले ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं? 60 दिन पहले, 60 डेज पहले आप किसी प्रकार से श्राइन बोर्ड की कोई भी बुकिंग्स कर सकते हैं, कोई इशू, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं है। आगे बढ़ते हैं। यूज़र TU, देखिए फिर मैं कह रहा हूँ प्लीज़ अपना नाम ज़रूर से मेंशन करिए। जय माता दी आयुष भैया, मेरा नाम अर्जुन है। सॉरी आपने मेंशन किया है अर्जुन जी, जय माता दी। मैं कोलकाता से हूँ, मैं 6 मार्च शाम को माता रानी के दरबार पहुँच जाऊँगा, उस रात दर्शन करना चाहता हूँ, फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग निकल जाऊँ दर्शन के लिए। देखिए आपके ऊपर है, आप सेम डे में भी यात्रा कर सकते हैं, नेक्स्ट डे में भी यात्रा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट डे सुबह में यात्रा करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अच्छा आगे बढ़ते हैं। मयंक जी पूछ रहे हैं BSNL का प्रीपेड सिम वहाँ पर चलता है या नहीं, और अगर चलता है तो नेटवर्क कैसा रहता है? मयंक जी नेटवर्क नहीं आता है, सिम नहीं चलता है, सिर्फ वहाँ पर पोस्टपेड सिम काम करता है या फिर आप वहाँ जाके कोई प्रीपेड सिम लेते हैं तो वो वर्क करता है। इसके अलावा आपका कोई भी अदर राज्य का प्रीपेड सिम वहाँ वर्क नहीं करता है। आगे बढ़ते हैं। हमसे प्रश्न किया है यात्रा दर्शन, हम तीन लोग हैं, 24/3/2023 को जा रहे हैं, ट्रेन जम्मू तक है, पर जाना है तो कोई परेशानी तो नहीं होगी? हमारे साथ हम 28 की रात को जम्मू से ट्रेन लेकर नाइट में कैसे पहुँचें? देखिए मैं आपको बता दूं, जम्मू से कटरा जाने के लिए ट्रेन रात में नहीं चलता है, दिन में ही है। आप बस से भी पहुंच सकते हैं, बस की सुविधा आपको मिल जाती है जम्मू से कटरा की ओर। और आप पूछ रहे हैं कि 28 को आपका जम्मू से ट्रेन है, तो आपको कटरा के लिए बस, कटरा से जम्मू के लिए बस भी मिल जाएगा, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होने वाला है। ठीक है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर जाइए। आगे बढ़ जाते हैं। विशाल जी प्रश्न कर रहे हैं, जय माता दी, क्या रेंट पे मोबाइल सिम मिलता है? हम मॉर्निंग में कटरा में पहुँचें और सुबह ही चढ़ाई शुरू कर दें, क्या कटरा में पेड और फ्री बाथिंग अवेलेबल है या नहीं? बिल्कुल पेड अवेलेबल है, पेड आपको बाथिंग की सिस्टम मिल जाएगी और सिम आपको रेंट पे नहीं मिलेगा, आपको सिम बाय करना पड़ेगा। ठीक है, मेरे हिसाब से ये ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए अगर आप सिम बाय करते हैं तो। यूज़र M2 करके प्रश्न कर रहे हैं, जय माता दी भैया, मैं अंजलि। अच्छा, अंजलि जी प्रश्न कर रही हैं, क्या शाइन बोर्ड के होटल में रोटी मिलती है? क्या क्या रेट होता है थाली का? रोटी मिल जाती है, थाली का रेट होता है 80-85 रुपये के आसपास में। उसमें आपको दाल चावल, थाली में आपका रोटी रहता है और सब्जी रहता है, ये सब मिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, नरेश जी प्रश्न कर रहे हैं, सर मैं नरेश फ्रॉम उदासनगर मुंबई, जय माता दी सर, जय माता दी। भैरव बाबा के दर्शन के बाद रिटर्न कौन सा मार्ग आना चाहिए, वापस भवन या फिर वहाँ से रोपवे से नहीं जाना? देखिए वहाँ से दो मार्ग है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। पहला मार्ग है कि आप वापस भवन आ जाइए रोपवे से और फिर भवन से नीचे आइए अर्धकुंवारी, या फिर आप वहीं से टर्न हो सकते हैं डायरेक्ट अर्धकुंवारी के लिए, आपको भवन नहीं आना पड़ेगा, वो रास्ता डायरेक्ट अर्धकुंवारी आपको निकाल देगा और फिर आप वहाँ से कटरा आ जाएंगे। ये रास्ते होते हैं। आगे बढ़ रहे हैं और प्रश्न लेते हैं मयंक जी का, स्काई वॉक पे अपडेट दीजिए एज सून एज पॉसिबल, आपको जल्द अपडेट मिलेगा। फिलहाल अभी स्काई वॉक का काम अंडर कंस्ट्रक्शन में है और हो रहा है। तो उम्मीद करूंगा कि मैंने आज के संडे कमेंट के वीडियो में आपके सभी प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश की है, आपको अच्छे से सभी प्रश्नों के उत्तर मिले होंगे, आपको समझ में आया होगा और मैं आपको समझा पाया होऊंगा। मैं ये महसूस कर पा रहा हूँ कि I hope आपको सब कुछ अच्छे से क्लियर हो गया होगा। देखिए हमारा ये मोटिव संडे कमेंट बनाने का यही होता है जिससे आपके सभी प्रश्नों के उत्तर आपको मिले। आपके मन में कोई डाउट है, कोई प्रश्न है तो आप हमसे पूछें कमेंट के ज़रिए। इसीलिए अगर कोई डाउट है, कोई प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं। देखिए अभी ये संडे कमेंट भी शूट करना बहुत टफ होता है क्योंकि 20 से 25 मिनट का ये संडे कमेंट होता है, फिर उसे कट करके थोड़ा टाइम लैप्स करके बनाना पड़ता है, बट मेहनत बहुत लगती है, इसीलिए आप इसे शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपका कोई प्रश्न होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछ लीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ माता रानी के दरबार में। तब तक आप जुड़े रहिए आपके प्यारे से YouTube as well as Facebook page train rider के साथ। God bless you all. जय हिंद, जय माता दी, जय माता दी।